हमने बारिश के समय अक्सर देखा है कि बादलों पर स्टैटिक चार्ज आ जाता है और इनकी वजह से इनका वोल्टेज इतना अधिक बढ़ जाता है कि बादलों और अर्थ के बीच जो इंसुलेशन मीडियम अर्थात एयर होती है, इसे सहन नहीं कर पाती और ब्रेक डाउन हो जाती है। इसके कारण एक डिस्चार्ज उत्पन्न होता है, ये हजारों वोल्टेज का होता है। ये डिस्चार्ज हमेशा शॉर्टेस्ट पाथ ढूंढता है और अक्सर ट्रांसमिशन टावर और पोल्स को अपना निशाना बनाता है। जब ये डिस्चार्ज ट्रांसमिशन टावर या पोल पर गिरता है तो यह उस सर्किट का वोल्टेज बढ़ा देता है। इस वोल्टेज के कारण सिस्टम का इंसुलेशन फेल हो जाता है या अधिक करंट बहने के कारण इंस्ट्रूमेंट हीट अप होकर जल जाते हैं। आकाशीय बिजली गिरने के कारण ओवर वोल्टेज उत्पन्न न हो और उपकरण डैमेज न हो, इसके लिए हम lightning arrester का उपयोग करते हैं। lightning arrester एक ऐसा प्रोटेक्टिव इंस्ट्रूमेंट है जो हाई वोल्टेज की सर्ज को सीधे अर्थ में भेज देता है, जिससे उपकरण डैमेज होने से बच जाते हैं। कंस्ट्रक्शन lightning arrester के अंदर श्रेणी में एक स्पार्क गैप रखा जाता है तथा एक अरेखीय प्रतिरोध को भी श्रेणी क्रम में लगाकर अर्थ से संपर्कित कर देते हैं। lightning arrester के एक सिरे को उस लाइन के समांतर में जोड़ा जाता है जिसकी रक्षण करना होता है तथा एक सिरे को अर्थ कर दिया जाता है। lightning arrester को इस तरह से डिजाइन किया गया होता है कि सामान्य वोल्टेज पर जिस वोल्टेज के लिए बनाया गया हो, लाइन और अर्थ के बीच रेजिस्टेंस बहुत अधिक होता है, जिसके कारण सामान्य वोल्टेज पर वोल्टेज ग्राउंड नहीं होती है। लेकिन जैसे ही लाइटनिंग स्ट्रोक होता है वैसे ही lightning arrester का रेजिस्टेंस बहुत कम हो जाता है, जिसके कारण संपूर्ण वोल्टेज अर्थ में चली जाती है। संपूर्ण वोल्टेज ग्राउंड होने के बाद सिस्टम पूर्व की भांति सुचारू रूप से चलने लगता है और हमारे उपकरण जलने से बच जाते हैं। Working of lightning arrester. सामान्य अवस्था में lightning arrester लाइन को ऑफ रखता है, जिसके कारण अर्थ की तरफ कोई धारा प्रवाहित नहीं होती है। हाई वोल्टेज की स्थिति में lightning arrester के बीच की जगह आर्क के माध्यम से आयनाइज्ड होकर धारा का प्रवाह करने लगता है। जब लाइन पर लाइटनिंग स्ट्रोक होता है तब lightning arrester के रेजिस्टेंस का मान कम हो जाता है और संपूर्ण वोल्टेज को अर्थ कर देता है। lightning arrester को बनाते समय मुख्यतः दो बातों पर ध्यान रखा जाता है। पहला ये कि लाइटनिंग समाप्त हो जाए तो lightning arrester के मध्य खाली जगह में आग समाप्त हो जानी चाहिए। दूसरा ये कि दो आरहानियां इतनी हो कि धारा का मान इतना हो जाए कि उपकरण का विद्युत रोधन खराब ना हो।
उपयोग। lightning arrester का उपयोग भवनों, विद्युत उपकेंद्रों, पावर स्टेशंस, इंडस्ट्रीज आदि में उपयोग किया जाता है ताकि अगर लाइटनिंग स्ट्रोक हो तो वह lightning arrester उस बढ़े हुए वोल्टेज को सीधे ग्राउंड कर दे और हमारा उपकरण जलने, फूकने आदि से बच जाए। lightning arrester को substation और पावर स्टेशन के स्टार्टिंग तथा एंड में लगाया जाता है, जहां से ट्रांसमिशन या डिस्ट्रीब्यूशन लाइन प्रवेश करती है और बाहर निकलती है। lightning arrester को ट्रांसफार्मर के एलवी और एचवी दोनों तरफ लगाया जाता है।